बहुत स्वागत है दोस्तों आज की एक और शानदार वीडियो में। आज बात करने वाले मात्र एक रुपए में तैयार होगा आपका चंदन का पेड़। जी हाँ दोस्तों, अभी मार्केट में जो चंदन के पौधे का प्राइस चल रहा है वो लगभग देखिए, अगर आप होलसेल में लेते तो साठ रुपये, अस्सी रुपये, कहीं पर सौ रुपये और फुटकर में तो दोस्तों दो सौ, तीन सौ रुपये के आसपास भी चल रहा है। वो डिपेंड करता है अवेलेबिलिटी के हिसाब से। अब मैं आपको यही इसी वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे एक रुपये में आप चंदन का पेड़ जो है तैयार कर सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी आपको ना इसी चैनल के ऊपर मिलती है और ये जानकारी मैं आपको ऐसे नहीं बता रहा हूँ, पूरा वीडियो आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि आज तक आप इतनी बड़ी बेवकूफ़ी क्यों कर रहे थे। अब मैं आपको बताऊं, आप नर्सरी वाले उससे सौ रुपये का एक पेड़ खरीदते हैं, वो भी तो आपको चंदन का ही पेड़ देता है ना, वही पेड़ आप अपने घर पे उगा सकते हैं। उसके पास कोई ऐसी जादू की झप्पी तो है नहीं कि वो सीड डालता है और प्लांट निकल के आता है। भाई वो भी वही प्रोसेस करता है, आप भी वो प्रोसेस अपनी कर सकते हैं, वही मिट्टी का यूज़ वो भी करता है, आप भी ऐसी कर सकते हैं। तो ऐसी कोई खास बात उसके पास नहीं है जो आपके पास नहीं है और आप नहीं कर सकते। तो यही तरीका इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ कैसे ये आप कर सकते हैं। एक रुपये में चंदन का पेड़ आपका तैयार होने वाला है। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर आप मान लीजिए पाँच सौ चंदन का प्लांट लगाने का सोच रहे हैं तो आप मोटा मोटा मानिए सौ रुपये के हिसाब से लगभग पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट आपकी होती है सिर्फ प्लांट खरीदने पे। अभी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इसमें ऐड कर लीजिए तो ये बहुत लंबा प्रोजेक्ट चला जाता है। और आपको भी पता है इनिशियल लेवल पर अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, छोटे किसान हैं, नया शुरू कर रहे हैं, तो इतना अमाउंट लगाने में आदमी दस बार सोचता है। तो मैं आपको यही बता रहा हूँ, पाँच सौ प्लांट आप मात्र तीन से चार हज़ार रुपये में तैयार कर लेंगे। अब आप देखिए तरीका इसका क्या है। सबसे पहले आपको बीज लेना है, बीज लेना है टॉप क्वालिटी का, जो प्रीमियम क्वालिटी का बीज होता है। पचास से साठ साल पुराने चंदन के पेड़ों का बीज आप लीजिए, जिसकी जो जर्मिनेशन है और जो प्लांट निकलता है ना वो बहुत उसकी स्ट्रेंथ होती है, क्योंकि पचास साल पुराने पेड़ का जो है वो बीज होता है। अब आपको सिंपल सा एक बेड तैयार करना है अपने घर पे, और जहाँ भी आप चार बाई चार फीट का आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं इसी तरीके से आप बेड तैयार कर लीजिए। इसमें कुछ वर्मी कंपोस्ट और एक उसका रेशियो है, जैसे कि पचास परसेंट आप वर्मी कंपोस्ट ले लीजिए, सूखी हुई खाद और छनी हुई मिट्टी होती है, जिसमें ज़्यादा बारीक नहीं छनी हुई, हल्की फुल्की जो छनी हुई मिट्टी उसको मिक्स कर दीजिए और आठ से नौ इंच ऊंचा आप बेड तैयार कर लीजिए। ये आपका बेड पूरा तैयार हो गया, जिसमें वर्मी कंपोस्ट है, मिट्टी है और उसके ऊपर आप अगर गोबर की खाद, अगर वर्मी कंपोस्ट नहीं है गोबर खाद यूज़ कर सकते हैं, पूरी तरीके से जो सड़ी हुई होती है। बस इसके ऊपर आपको अब बिजाई कर देनी है। और ये सिंपल सा दोस्तों तरीका होता है। इससे पहले बीज की प्रोसेसिंग होती है, वो मैं आपको बताता हूँ बीज की प्रोसेसिंग कैसे होती है। देखिए बीज जो आपको मिलता है ना, वो जो प्रीमियम क्वालिटी का होता है वो प्रोसेस किया हुआ बीज मिलता है, उसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना होता है।
उसको आप कुछ टाइम पानी में भिगा सकते हैं 12 घंटे, या उसको आप 12 घंटे गौमूत्र के अंदर भिगा के रख सकते हैं, जिससे कि उसकी जो फंगस वगैरह होती है वो निकल जाती है। अगर आपके यहाँ पे बरसात के बाद आप ये काम कर रहे हैं तो आप फंगस को रोकने के लिए जो पाउडर आते हैं मार्केट में वो उसके अंदर डाल सकते हैं, जो क्वांटिटी उसमें मेंशन होती है उसी के हिसाब से। अब जर्मिनेशन बढ़ाने के भी कुछ और तरीके होते हैं दोस्तों, वो मैं आपको इसमें नहीं बता सकता हूँ। वो आप जब सीड खरीदते हैं तो मैं आपको वो सारी बातें बताता हूँ कि किस तरीके से आपको बिजाई करनी होती है। जो और टेक्निकल बारीक चीज़ें हैं वो मैं आपको सीड खरीदते समय उसमें आपको बताता हूँ कि ये आप इसके अंदर कीजिए। तो आपका जर्मिनेशन दोस्तों एक केजी से आप कम से कम 400 से 500 प्लांट उगा लेंगे, बहुत आराम से बता रहा हूँ, ये मैं आपको मिनिमम बता रहा हूँ जो आपके रेडी टू इंस्टॉल होंगे, यानी कि एक डेढ़ फीट का आपका 500 प्लांट हो जाएगा। जर्मिनेट तो 1000-1500 होगा, लेकिन उसमें भी प्लांट मरता है, बहुत प्लांट मुरझाता है, सूखता है, मरता है, कमज़ोर होता है पौधा, वो आपको निकाल देना है। तो इसमें भी आप आराम से आपके लिए 500 पेड़ एक से डेढ़ फीट के तैयार कर लेंगे। देखिए कितना टाइम लगता है इसकी बात कर लेते हैं। टाइम की बात करूं तो मैं लगभग आप मान के चलिए 30 से 50 दिन तक प्लांट जर्मिनेट होना स्टार्ट होता है, जो है निकलता है वो अपने बीज से, और उसके बाद लगभग आप मान के चलिए 3 से 4 महीने में प्लांट आपका 9 इंची 10-12 इंची तक हो जाता है, यानी 1 फीट के आसपास तक प्लांट आपका पहुंच जाता है। और उसके बाद अगर आप उसको 6 महीना ले लें तो 1.5 फीट के आसपास प्लांट आपका पहुंच जाता है, जो कि लगाने के लिए एकदम परफेक्ट टाइम होती है। जैसे अगर आप अभी इसका बीज स्टार्ट करें तो आपके पास सितंबर अक्टूबर में, जबकि बरसात हो चुकी होती है, प्लांटिंग का सबसे बढ़िया टाइम है, तो आपके पास अपनी बहुत अच्छी संख्या में चंदन के पेड़ होंगे, जिनको आप फिर अपने डायरेक्ट जहां आपने लगाने वहां लगा सकते हैं। कोई शिफ्टिंग इसमें मत कीजिए बीच में, आप जो आपने अपने बेड प्रिपेयर किया उसी में से निकाल के उसको जो है डालिए। बाकी बारीक चीज़ें आपको मैं बताता हूँ जब आप सीड परचेज करते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, सीड के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। प्रीमियम क्वालिटी का बीज आपको मैं यहाँ पे अवेलेबल कराता हूँ। 80-90% तक सक्सेस रेशियो उसका जो है जर्मिनेशन उस बीज की होती है। तो इसी तरीके की और भी शानदार वीडियोस के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.